ये हमने एक ऐसी डिवाइस बनाई है जिसको अपने डोर स्टेप के पास रख सकते हैं और जैसे कोई आता है तो ये मैट के नीचे रहेगा, switch प्रेस होगा। प्रेस होने की कंडीशन में ये अलार्म ट्रिगर हो जाएगा और ये मोनोस्टेबल मोड में है तो इसकी टाइमिंग को हम सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसको हमने प्रेस किया तो आप देख सकते हैं और ये अलार्म बज रहा है और एक बार अगर ये प्रेस हो जाएगा तो अपने ड्यूरेशन तक ही बजेगा, उसके बाद इसको फिर से हटाने के बाद ही दोबारा प्रेस करने पे ये बजेगा। तो इसको हम ईजिली अपने Door Mat में इंटीग्रेट कर सकते हैं। अब हम देखते हैं इस किट को हमें कैसे बनाना है। बनाने से पहले आपके पास कुछ टूल्स होने चाहिए, जैसे एक मल्टीमीटर, एक soldering iron, soldering rod, cutter, aligner, ये सारे टूल्स जो पीसीबी मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ किए जाते हैं वो सारे आपके पास होने चाहिए, तभी हम इसे बना सकते हैं। और हमारी तरफ से आपको एक पीसीबी बोर्ड प्रोवाइड किया जाएगा, ब्लैंक पीसीबी बोर्ड जैसा यहाँ आप देख सकते हैं, और साथ में जो भी कंपोनेंट्स इस पर लगने हैं वो सारे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसा ये बोर्ड दिख रहा है बिल्कुल वैसा ही हमें बनाना है और जैसे इसमें कंपोनेंट सारे लगे हैं वैसे ही हमें इस पर माउंट करके उनकी सोल्डरिंग करनी है, फाइनली टेस्टिंग करके उसको हमें वर्किंग मोड में ले आना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं इस पीसीबी बोर्ड को कैसे इससे हमें कंप्लीट करना है। इस पर सारे कंपोनेंट्स को इस टॉप साइड से माउंट करेंगे, ये टॉप साइड कहलाता है और ये बॉटम साइड जिधर से सोल्डरिंग की जाती है। तो हम एक एक करके सारे कंपोनेंट्स लगाते जाएंगे इस बोर्ड पे और उनकी सोल्डरिंग करते जाएंगे और जो एक्स्ट्रा लेग होता है उसको हम कट कर देते हैं। फॉर एग्जांपल ये कंपोनेंट हमने लगाया जैसा आप वहाँ देख सकते हैं, और इसके बाद एक पावर switch है, पावर switch को लगाना होता है हमें जो ऑन ऑफ करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसको पहले लगाने के बाद यहाँ पे हम सोल्डरिंग कर लेंगे और उसके जो एक्स्ट्रा लेग्स हैं कट कर लेंगे। उसी तरह जैसे एक ब्रिज रेक्टिफायर लगाना है तो रेक्टिफायर लगाते समय इसके डायरेक्शंस को हमें ध्यान में रखना होता है कि जो पॉजिटिव लेग होती है, जो बड़ी वाली लेग होती है पॉजिटिव, वो इस कॉर्नर पे आनी चाहिए जैसा इसमें आप देख सकते हैं। और उसके बाद कैपेसिटर होता है तो इसका जो बड़ा वाला लेग है ऊपर की तरफ होना चाहिए। ये सारे कंपोनेंट्स के डायरेक्शन को हमें ध्यान में रखना होता है। Then ये एक रेगुलेटर आईसी है, इसको हमने बड़ी स्टिक पे लगाया, इसको डायरेक्टली भी इसमें लगा के हम माउंट कर सकते हैं, कि सोल्डरिंग कर सकते हैं। Then एक और कैपेसिटर है और जैसे इसमें लगा आप देख सकते हैं नेगेटिव पिन इधर है, वैसे ही हमें लगाना है। दो ट्रांजिस्टर्स हैं, ट्रांजिस्टर्स को लगाते समय आप ध्यान रखेंगे कि इनकी जो आ, इनका जो फ्लैट सरफेस है ये फ्लैट सरफेस उसका डायरेक्शन सही होना चाहिए, इस तरफ होना चाहिए। तो इसको लगाने के लिए या तो आप डायरेक्टली इसमें लगा सकते हैं या फिर ये एक बेस लगा के और बेस के ऊपर फिर हम आईसी ट्रांजिस्टर को माउंट कर सकते हैं। तो इस तरह सारे कंपोनेंट्स इसमें लगा लेंगे, जैसे इसमें आपको दिख रहा है पीसीबी बोर्ड में वैसे ही लगा लेंगे। एक ये ट्रिपल फाइव टाइमर आईसी है, टाइमर आईसी को सही डायरेक्शन में ऐसे हमें लगाना होता है और इसकी जो नॉच है ऊपर की तरफ होती है। इसको लगाने से पहले आप बेस भी लगा सकते हैं, पहले यहाँ बेस लगाया, इसके ऊपर फिर आईसी को माउंट कर दिया। इस तरह सारे कंपोनेंट्स लगाने के बाद उसकी सोल्डिंग करके हम कंप्लीट कर लेंगे। फाइनली टेस्टिंग करने के लिए एक बार हमें वोल्टेज पॉइंट पे वोल्टेज चेक करने होते हैं। फॉर एग्जांपल इसको आप पावर ऑन करेंगे तो ये एलईडी ग्लो करनी चाहिए और पावर सप्लाई जो आनी चाहिए आउटपुट पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीमीटर में ऑलमोस्ट फाइव वोल्ट आना चाहिए। और ट्रिपल फाइव टाइमर के लास्ट वाले पिन पे जो भी पावर सप्लाई आपने दे रखी है फाइव वोल्ट, तो वो फाइव वोल्ट आनी चाहिए। इस तरह से सारी पावर सप्लाई पॉइंट्स अगर सही हैं तो हमारी सर्किट प्रॉपरली ऑपरेट होगी।